पियारे बच्चों आप सभी कैसे हैं आशा करती हूं अच्छे होंगे मस्त होंगे और सस्त भी होंगे बिलकुल मेरी ही तरह तो बच्चों बहुत दिनों बात आप से फिर से मुलकात हो रही है क्योंकि हमारा यूटूब का सेशन तो ऐसे खतम हो चुका था लेकिन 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 आज हम देखने वाले हैं क्या भई आज हम देखने वाले हैं सेंपल पेपर के बारे में किस तरह किस एकोशन आते हैं आपके आप लोगों को अभी तक तो पता चल गया होगा मैंने पूरा सीरीज में आप लोगों को जितने भी कोशन कराए हैं important ही question कर रहे हैं और मैंने जितने पेपर का analysis किया उसके according मेरे तरब से मैंने बहुत सरे question के बारे में डाला और आप लोग यह चाहते हो कि मैं आप लोगों के लिए और question series ऐसा बनाते जाओं तो आप लोग मुझे comment करके जरूर बताते जाए ठीक है तो आज के session में हम क्या देखने वाले हैं सोच रहों कि मैडम तो पूरा करवा चुकी है लेकिन आज क्यों अचानक से मैडम पहुंच गई मैडम इसलिए पहुंच गई कि भाईया आज हमको क्या देखना है आज हमको sample paper देखना देख लो भाई मेरी photo बहुत सुंदर से दीखर मान के चलते रहो ठीक तो आप लोग देख रहे होगी जो हमारा 36 गर बोर्ड का paper बहुंच अजदर नजदीक आ चुका है और बहुत ज़दर नजदीक और हम थोड़े से जादे ही मतब हमारा हाट पीचाना है ठीक तो अभी हम क्या बताने वाले हैं मैं कोई आंसर आपको न ठीक है अचानक से मैं आपको 26 प्रशन यूँ आपके सामने डाल के दे दी कि यही आएगा paper में तब आपके जो दिमाग के बत्ति कैसे जलेगी या कैसे बंद होगी वहां पर का station आपको यहां पर imagine कर रहा है अपने आपको imagine करो यही 26 प्रशन अगर वही पहुंच जाए तो कैसे करोगी कैसे लिखोगी तो यही तो आपके मन में जगाना है मुझे कि आखिर आप इस sample paper के question को देख करके अपने अनुभूती को कैसे यहां पर करोगे तो यहां पर हम देखने वाले हैं क्या sample paper यानि कि board परिच्छा में कैसे लिखते हैं यह मैंने सब कुछ बताया है तो आप लोगों को जैसे कि मैं पहले ही बता चुक्यों लिखने का पर फिर से एक बर में एक बर बता दूंगी हाँ पर तैकि आपकी दिमाग की बत्ति फिर से फटाक से जल जाए तो चलिए भाई हम देखने वाले हैं क्या हमारा sample paper का question आप बहुत ज़्यादा बखवास कर तो चलिए भाई mission 23 जो हमारा sample paper इस पर हम चर्चा करने वाले हैं चलिए start करते हैं जब हम question paper देखते हैं तो सबसे पहले हमको ये तो पता है blueprint जैसे कि हम पहले भी देख चुके हैं कि blueprint में हमने क्या क्या चीज़े देखा है एक तो हमारे question यानि कि कौन कौन से chapter है और उस chapter से कौन कौन से unit wide question पूछा जाता है और कितने अंक के पूछे जाते हैं इस पर हम पूरा बात कर चुके हैं तो पिछला हमारा video हमने देखा हुआ है आप लोगों ने भी देखा हुआ है सिपापी लोग के लिए तो बना है मेरे लिए तो बना ही नहीं है ठीक है आप लोग के ल उठाए सबसे पर हमको sample paper देखेंगे तो हमारे दिमाग में 26 प्रश्ण को दिमाग में भर लेना है ठीक है भई तो यह 26 प्रश्ण जब आपके दिमाग में जाता है तो किस तरीके से जाएगा भाई 26 प्रश्ण आपके सामे में रख दू paper कर ली है तो अब कैसे पढ़ोगे उसको केसे लिखो कि लिखने को पैटन नहीं आइद करोगे वहां पर में किसी का आऊंसर नहीं देने वाली क्यूंकि आंसर मेरे चैनल में रखा हुआ है ? च्ल Hahnemam वाला भाल लुझी क्लास वाला देखूнов वहा तो वहाँ पर आपको दिखाए देगा, ठीक है, तो सबका आंसर मैं पहले बता चुकी हूँ, तो सिर्फ कोशन देखोगे, माल लो जाए, ये प्रश्न हमारे कैसा आता है भई, हमारे आता है, एक से लेकर पाँच प्रश्न जो होंगे, अती लगुत्तरी प्रश्न, यही आता है, वह हमारे अती लगुत्तरी प्रश्न, उसी तरह हम आपके 11 से 22 तके प्रश्नों की बात करें, 11 से 25 तके प्रश्नों की बात करें, तो वह क्या होता है, लगुत्तरी यानि कि उसके बारे में हमको थोड़ा सा, थोड़ा सा डिटेल लिखना है, चाहे वह लिखने के पैट को भड़ा भड़ भड़ाते हैं और नाम लिखते हैं और हमारा कोशन सौल जाता है तो मुख्य हमारा क्या होता है डाइग्रम तो लिखने का प्रणा एक बार और मेरे तरब से सुनते जाईए आप लोग लिए बहुत अनिवारे हैं पेपर पास है तो थोड़ा सथ देखते ज सबसे पहले हम बात कर रहे हैं क्या खोश्चन के बारे में तो हमको पता चल गया कि bei 11-22 तक का यौन हो वह हमारा तीर अंका प्रशन होगा और आपके जो ट्यीस्वा प्रस्ण होता है तो इसको याद रखना चार अंके प्रशन ठीक है चार अंके प्रशन हर बच्चा क्या क अच्छे आंक दिला दें, हम क्या करते हैं, बड़े के चकर में कभी-कभी छोटा भूल जाते हैं, या छोटे के चकर में बड़ा भूल जाते हैं, तो समय एकदम तीन घंटे, तीन घंटे बांधा हुआ है, तो ये जो तीन घंटे में आप 10-15 मिनट सिर्फ कोशन को पढ़ो, रिपीट करो, ठीक है, आप कोशन को पढ़ा तो हमने हैं, अब एकजाम हॉल में, अपने आपको नुमानित करो, आप एकजाम हॉल पे हो, तीन घंटे का पेपर, दे दिया आपको आपके हाथ में पेपर, आप कैसे करें, इस 15 मिनट में पढ़ना भी है, कोशन सौल भी करना है, तो आप रिलेक्स करो, सबसे पहले तब तो घहरी, सांस लो, और शांत हो जाओ, रिलेक्स करो, अब 15 मिनट आप पढ़ो, ध्यान से पढ़ो, हमने पढ़ा हुआ है, यह हमने पढ़ा है, खुशी से, खुशी से पढ़ो, कोई दिक्कत नहीं, पढ़ते जो पहले, बढ़ से आपको क्या करना है, मार्जिन, मार्जिन, खीच लेना है, लाइन बना करके बढ़िया से रख लो, ब्लैक ब्लू प्रेंट जरूर रखा करो, बहुत अनिवार है इसके लिए, तो अब आते हैं हम, क्या, आते हैं वापिस से हमारा 24 से 26 क्या था, दिर्ग उत्तरी प्रेशन, दिर्ग मतलब बड़ा आंसर, बड़ा आंसर मतलब आपको डाइग्राम, आपको फ्लोचर, अच्छा मैं बता देते हूं, लिखने का पता बोलोगे, तुम लोग लिखने का तरीका तो आप बताई नहीं रहो, तो यह सारे चीज में बताऊंगे, जो कि यह पाए यह प्रेशन आचुका, प्रेशन के सुचमजीव से प्राप्त होता है, याद करो और आप खुद आंसर दोगो, मैं नहीं दूँगी, हर चीज अगर मैं बताऊंगे, तो आप लोग क्या करोगे, ठीक है, तो आपका काम क्या है, कि आप याद करो, यह सुचमजीव वाला हम हमने इन परियोजना के बारे में क्या पढ़ा है, महा परियोजना कुछ कुछ तो याद आई रहोगा, है ना, तो मानो जीवों परियोजना को क्या कहते है, CFCS, याद करो कौन से चेप्टर था, यह हमारा पीछे का चेप्टर था, 13, 14, 15, 16, कौन सा यूनिट है, लास्ट फ यूनिट में हमने इस टॉपिक को पढ़ा हुआ है, CFCS, क्लोरो फ्लोरो कार्बन याद आ रहे कि नहीं आ रहे है, तो ऐसा छोटा छोटा पॉइंट को आप पढ़ते जाओ, ठीक है, कि इस कोश्चन में ऐसा आया, तो उस समय मैं, मतब इतना सारा चेप्टर है, 16 चेप्ट है, तो कौन सा पारिसितिक तंद्र सरवाधी कि स्थाई होता है, हमने पढ़ा हुआ था, आपको याद होगा, महासागरी के बारे में हमने पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है, तो यह हो गया आप लोगों का, BT का पास, याद करो, क्राई प्रोटीन, याद आया, क्राई जीन, त आप उससे याद करो, कि हमने इसको किस चैप्टर में पढ़ा हुआ है, ठीक है, चलो, एक अंक का प्रेशन आता है, तो उसमें हम लोगों को क्या करना पड़ता है, थोड़ा सा, मतब क्या आजाएगा, हम कह नहीं सकते, इतना तो पता है, कि तीन यूनिट जाना है, कि कंके प्रेशन है, दो अंकी के प्रेशन आते हैं, छे से दो, तो बहु भुणता हमने पढ़ा हुआ है, क्या होता है, तो दूसरे चैप्टर में हमने पढ़ा हुआ है, आपको लोगों को यादी होगा, है ना, तो कहने का मतलब आप चैप्टर याद करो, बहु भुणता, होता है इसके बरें लिखना हमने पढ़ा हुआ है और नहीं पढ़े हो आप लोग तो पहले आप वहाँ पर जा करके मेरा लेक्चर देखोगे जो मैंने विडियो बनाया है उसमें इन सारे प्रश्णों के बारे मैंने पूरत जिक्र किया है तो आंसर आपको मेरे उसमें मिल ज आपको बोर्ड एक्जाम का पूरा कोश्चन वहाँ पर मिलते जायगा ठीक है मानों में होने वाले क्रीमी जनित रोगों के बारे में तो आपको लिखना है कि कौन कौन से क्रीमी जनित रोग है तो याद रखो कौन से चप्टर था हमारा आठवा चप्टर याद है ना तो आठवा चप्टर में हमने पूरा रोग के बारे में पढ़ा है प्रोटो जोवासे होने वाले रोग क्रीमी जनित होने वाले रोग तो कोश्चन को थोड़ा से रिलाइस करो दिमाग में एकदम सोचो कि कौन से चप्टर में हमने पढ़ा इसमें तो नहीं पढ़ा इसमें त तो आपके दिमाग में इस 26 प्रशन को पहले से डाल के रख रही हूं अचानक से सैंपल पेपर आगया आपके हाथ में हो सकते हैं यह बोड में होना चाहिए यही प्रशन कल आ गया मेरे में तो मैं क्या लिखूंगा यह क्या लिखूंगी ठीक है तो आप अनलाइसिस करो इस 26 प्रशन को ठीक है एक्चल में यह मैं कोश्चन पेपर में ही पुरण डाल के रख रही थी लेकिन मुझे लगा थोड़ा सा आप इसमें कर सकते हैं मैं पिपटी में भी बना के बता सकती हूं ठीक है तो यह सारे कोडौन के बारे में श्रिंखला यह बहुत इंपॉर्डेंट टॉपिक होता है तो आप इसको याद रखोगी पेपर में आते हैं ठीक है अब मैं बात करूँ क्या तीन अंक्ये प्रश्णों की देखो मैं पूरा डिटेल नहीं जाओंगे आप सिर्फ कोशन देखो चाहो तो आप स्क्रीन सौर्ट ले सकते हैं वो ज़्यादा अच्छे आप लोगों के लिए ठीक है तो स्क्रीन सौर्ट लोगे तो फिर आपको मै तो को सब्सक्रीन सब्सक्रीन नहीं पटाना पड़ेगा स्क्राइब आपको पताइगा कि इस तरीके से कॉश्ण जो है कोश कोशन युद्धगा अब सब्सक्राइब 1-2 डोट हई है कितना लिखता है कैसा रेटी करता है सब कुछ बता है ठीक है तो यह कोश्चन तो मेरे है आप ती अंक प्राषन और पांच प्रले बंक प्राल 19 यहां हुँआ हैं। सिर्फ आपको ये बताने के लिए आई हूं, कि आप जब भी पीपर दिलाते हो, ठीक है? आप जब भी पीपर दिलाते हो तो उस चीज का खास ख्या रखोगी, जैसे कि मैं बताई ना, एक तो चार अंके प्रश्ण और पाच अंके प्रश्ण ऐसे होते हैं, ध्यान देना एक ही चीज में होना चाहिए, क्या होना चाहिए, देखो, देखो, जब भी हम 4 और 5 अंकी बात करे, 4 या पास अंकी की बात करती हैं, तो हमारे दिमाग में 4 चीजे एकड़ा बैठ जानी चाहिए, पहला आपको क्या लिखना है अच्छा जब आंसर राइटिंग आप करते हो ना तो चार और पांच नंबर को प्रस्तावना देकर प्रस्तावना डेफिनेशन या अगर पूछा गया है उसमें यह टाइप्स क्या होता है इन सब चीज के बारे में अभी आप लिख सकते हो तो ह यहां पर आपको क्या क्या चीज एड करना है चार और पांच नंक के प्रश्णों में एक तो आपको डाइग्राम बनाना नहीं भूलना है ठीक है यनि कि चित्र आपको बनाना है क्या फ्लोचार्ट ठीक है तो फ्लोचार्ट पर आपको विसेज ध्यान देना पड़ेगा ए लिखता है लिखते हो आप लोग तो वो चेक करने में मजा नहीं आता है तो आपको पॉइंट वाइस करके लिखना है और एक विसेज ध्यान जब भी आप हैडिंग को लिखे हैडिंग को जब भी लिखे तो कोशिश करें ब्लैक पेंस से लिखने का हैडिंग आंसर राइटिं से नहीं बनाना है फिर से रिपिट करती हूँ डियाग्राम को आपको पेन से नहीं बनाना है पैंसिल से बनाना है और पैंसिल से ही नाम लिखना है ठीक है यह नहीं करोगे पैंसिल से आपने कोई डियाग्राम बना दिया और क्या किया आपने डियाग्राम को आपने क्या किया पेंस से नाम लिखा क्योंकि अभी में ग्यारवी बारवी का पेपर जो अर्धवारशिक त्रमाशिक की पेपर चेक करें थी बहुत बच्चे लोगों ने यही गलती की है कि आपने डाग्राम तो कभी-कभी सीज से बना देते हो पैंसिल से बनाते हो लेकिन नाम जो है आप प एक अंका प्रेशन उत्तर सौल कर दो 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 अंका कर दो चार और पाच में हमेशा डाग्राम फ्लोचार्ट पॉइंट वाइस लिखना और अंडर लाइन मार सकते हो तो बहुत अच्छी बात है उधारन एक चीज़ और भूल गई थी मैं क्या उधारन को जरूर लिखा करे बहुत अंक देता है ये आपका उधारन ठीक है तो आपको ये चीज़ को ज्यादा याद रखना बड़े अच्छा एक बच्चे ने एक कोशन किया था मुझे कि मैडम पहले चैप्टर में पाच अंक के प्रशन क्या आते हैं तो ध्यान से सुनो बेटा पाच अंक के जो प् अहां से काईक जनन के बारे में ठीक है काईक जनन क्या होते है जैसे गुटी बांधना अपने पढ़ा हुआ होगा अगर ट्वेल्थ में पहरा चप्टर पढ़ा हुआ है तो गुटी बांधना किसको बोलते है ठीक है और आपका क्या कहते हैं उसको तने से क्या कहते हैं उस मैं फिल रिपीड करते हूं मैं सिर्प आपके एक्जाम के लिए लिए लिक्षन के पैटर्न को बताने के लिए हूं ठीक है आपको याद रखना है polymerase channel shrinkla हमने किसे में पढ़ा हुआ है आप याद रखे shrinkla अभी क्रिया क्या है घास के मैदार में पारिसिक नदर हमने पाचवा unit में पढ़ा हुआ है last way ठीक है तो कहने का मतलब जो chapter से question आते हैं इस तरीके से आप इसको screenshot करके जरूर रखे और लिख करके पूरा practice करे लिख कर डियाग्रम बना कर point wise लिखे topic topic लिखते जाओ और topic को detail में करते जाए ठीक है तो इस तरीके से आप अपना answer writing देते जाओगे माल जो यही portion आएक तो आप कैसे लिखोगे आपको filariasis हो गया ठीक है तो मैं आया तो कैसे answer लिखो कारण कैसे बता होगी सबसे पहले filariasis होता क्या है रोग जनक क्या होते हैं ठीक है कारण यह नहीं कि तीन चीजे पूछा तो सिर्फ आप तीन चीजें को लिखो कहने का मतलब आप कारण तो लिखोगे लक्षन भी लिखो उपचार लिखोगे इसके पहले filariasis रोग के बारे में थोड़ा सा दो लाइन आपको लिखना पड़ेगा उसके बाद उसके कारण लक्षन और उपचार को लिखते जो ठीक है तो इस तरीके से आपको इसको सोल करना पड़ेगा जैसे 25 प्रेशन में क्या दिया आपको याद रखना पड़ेगा उधारन को याद रख लेना ठीक है, महाल लोग भूल जाते हो, आप लोग लिख लेते हो, अलकोहल के बारे में तो हर कोई लिख लेता है, लेकिन कौन-कौन से अलकोहल, अलकोहल का नाम important है हाँ पर, तो उसको लिखना पड़ेगा आपको, ठीक है, तो इस्त्री जनन और पूरुस जनन चंद्र नी सेचन इन सब के बारे में तो मैंने पूरा डीटेल आपको बताया है, तो प्लीज करके आप मेरे वीडियो को पूरा डीटेल में जाके जरूर देखे ना, पूरुस का, इस्त्री का, दीनी सेचन वाली जो पद्धिती है, सेकेंड चेप्टर का, पूरा अच्छे से डीटेल आपक के लिए ही है, ये भी कोशिन खीश सकते हो, ठीक है, इस तरीके से कोशिन आया, तो आप अपने ये पूरे प्लेश्टों को अब अपने कॉपी में सौल करके देखना सुरू कर दो, मालो जो यही आगया, तब कैसे करोगे, ठीक है, तो इसको खुद से बैठ करके सौल करो, क या पता यही आजाए, ठीक है, तो आई होब ये टॉपिक आप लोग को समझ आया होगा, मैं जो बोलना चाहा रही थी, वो आपके दिमाग में गया होगा, कि सैंपल पेपर की कोशिन इस तरीके से आए, तो आपको कैसे सौल करना है, हाइलाइट करो, आपके दिमाग की बत आप लोग मुझे देते जो, आप लोग का प्यार बना रहेगा, कमेंट करते जो, मुझे में लगेगा, मेरे बच्चे देख रहे हैं, तो चले इजाज़त देते हैं, तब तक के लिए अच्छे से पढ़ते रहो, पेपर अच्छे से बनाना है सबको, ठीक है, तो चले चलत हैं, धन्यवाद.